नमस्कार भारत शक्ती के डिफेंस मंत्रा में आप सभी का स्वागत है पिछले सोमवार को चीन ने एक महत्वपूर्ण नीती बदलाव की घोशना की उसने कहा कि जोडो को विवाहित जोडो के तीन बच्चे हो सकते हैं आप सब को मालूम है कि कई साल 1979-80 से लेकर 2016 तक सिंगल चाइल पॉलिसी को इनफॉर्स किया चाइना ने मैक्सिमम पॉपुलेशन के ऊपर ये लागू था 2016 में इसको रिलाक्स किया गया और टू चाइल पॉलिसी आया क्या हुआ इन पांच सालों में जिसकी वजह से थ्री चाइल पॉलिसी अलाव करने का जो ये घोशना हुई किसके पीछे कारण क्या है और इसके क्या परिणाम हो सकते हैं डिफेंस मंत्रा में इन ही मुद्दों पे आज चर्चा करेंगे हमारे साथ भारत शक्ती के संस्थापक और प्रधान संपादत नितिन गोखले है नितिन डिफेंस मंत्रा में आपका स्वागत है जन्यवाद तो आज एक सोशियो लॉजिकल डिसकॉशन होगी चाइना की डिमोगरफी पे तो चाइना सबसे इंट्रिस्टिंग बात यह है शायद की चाइना दुनिया के सबसे ज्यादा अबादी वाले देश है लेकिन चाइना क्या जो पॉपुलेशन है वो श्रिंक हो रहा है घट रहा है तो शुरू से शुरू करते हैं 1949 जब PRC जब चाइना की जनसंख्या थी चाउवन करोर उसके बाद क्या हुआ और उसके बाद क्या हुआ और वान चाइल पॉलिसी कैसे आया वहां से शुरू करते हैं इसलिए हम इसकी चर्चा डिफेंस मंत्रा में कर रहा हैं लोग साहँ साहँ सोचेंगे कि डिफेंस मंत्रा में यह क्यूं बात करें हैं 1949 से लेकर 1976 तक उनके आवादी में आपने जैसे कहा 54 करोड से 94 करोड तक की वृद्धी हुई इतना इतनी आवादी बढ़ गई कि उनके पास फिर खाद्यानों की रहने, रहन सेहन की सब चीजों की कमी होने लग गई और वो तब चीन एक बहुत गरीब देश था और उसके लिए वो कठनाई बढ़ती गई इसलिए उन्होंने वनचाइड पॉलिसी की खोशना की और कहा कि मेजॉरिटी पॉपिलेशन जो वहां पर है हान चाइनीज लोगों का टिबेटन्स को युगूर्स को उनना तका कि आपको इसमें एक्जिम्शन है आप जितने चाहे बच्चे पैदा कर सकते हैं क्योंकि वह रहते हैं वेस्टन चाइना में टिबेट में और शिंचियंग मे तो इसलिए उनने वनचाइड पॉलिसी की घोषणा की और एंफोर्स किया बहुत स्ट्रिकली एंफोर्स किया उसके लिए पैनल्टी होती थी जेल होता था वो सब होता था तो उनचाइड का एक एडवंटेज उनको ऐसा मिला कि यंग पॉपिलेशन उननीसौअए के बाद या 85 के बाद 2000 तक उनकी यंग population बहुत बढ़ गई एक ही बच्चा होता था और वो पूरे labor force उनका जो था वो पूरा यंग रहा और इसलिए cheap labor force रहने के कारण चीन ने अपनी economy को बहुत जल्दी बहुत बड़ी economy बना दी और अब number 2 economy है पूरे दुनिया में तो उसका फायदा उनको तब हुआ पर इसका परिणाम भी अभी है वो देख रहे है और इसलिए यह थ्री चाइल्ड पॉलिसी जो उनने घोशना की इसके पीछ एक कारण है जो मैं आपको बताऊंगा पर 2015 में उन्होंने कहा कि एक की वजये आप दो बच्चे पैदा कर सकते हैं तू चाइल्ड पॉलिसी की गोशना 2013-14 में की और मैं खुच जब अभी 2017 में गया था तो मुझे रास्तों पर, malls में, public spaces में यह दिखा कि पहले जहां एक ही बच्चा माबाप के साथ होता था वहां एक बच्चा भी और एक जो pregnant lady है वो जादा दिखने लग गए थे कि उन्होंने शायद सोचा कि अभी हम दूसरा बच्चा पैदा कर सकते हैं पर पिछले पांस सालों में आबादी बढ़ने के बजाए घट गई जहां एक सो चल्ण और या देड़ करोड बच्चे में में किल्द से पांच साल में पैदा हुए living in 2016 देशवा थे कि दॉजार बीकद में चार साल में यह पहले 2016 में हर साल 17 मिल्यन बच्चे पैदा होते थे और 2016 में 21 मिल्यं हो गए तो 5 मिल्यं घट गए पांच मिलियन मतलब आपको पचास लाख बच्चे कम हो गए, पैदाईश कम हो गए, तो यह उनको एक वार्निंग सिगनल मिल गया और उस तब जाके इनों ने यह पॉलिसी क्यों बदलाव लाया, तीन बच्चों के लिए, तो इतने साल से जो यह वानचायल पॉलिसी चल रह जैसे एक हजार मेल के सामने महिलाओं की संख्या बहुत कम होगी, तो फिर वो, क्योंकि वो मेल चाइल प्रिफर करते थे, और मेल चाइल ज्यादा होते भी हैं, वैसे एवरेज, ओन एवरेज, इसलिए, तो वो होने के कारण फिर शादियां कम होने लग गए, शादियां कम होने लगए, तो बच्चे कम पैदा होने लगए, इसलिए पॉपलेशन उनका घटे गया, और अभी पिछले पांच सालों में बढ़ने की बजाए, दो टू चाइल पॉलिसी करने के बाद, वो पॉपलेशन घट गई, जब 2021 में उनका सेंसिस का रिपोर्ट आया, तो उनको कि लोग शादी करना ही नहीं जाते थे, लोग अपने करियर पे और चाइन दे रहे थे और ये भी है कि चाइन में लोग वरकिंग आर्ज उनका बहुत लंबा है, एक वो है, दूसरा वहां पे जैसे बहुत लोगों का माइग्रेशन ग्रामीन इलाकों से शेहरों में हुआ, अब शेहरों में रहने की वेवस्ता कम थी, घर कम थे और बहुत एक्सपेंसिव थे, घर खरीदना तो मुश्किल ही था, घर रेंट पे लेना भी मुश्किल था, तो लोगों ने फिर ये कहा कि जाओ घर ही नहीं है तो फिर हम शादी कैसे करेंगे, इसलिए शादियां कम ऐसे होते गया, एक तरफ इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन हो गया, एक्सपोर्ट बढ़ते गया चाइना के, लेबर उनका चीप था इसलिए, पर वो जाके अभी 30-40 साल बाद, वोही पॉपिलेशन जो यंग था उस दोरान, वो अब बोल्ड हो गया, अब 60 साल के जो लोग साथ साल से उपर के जो लोग हैं, उनका परसेंटेज अब 19 परसेंट है, चैना में, जो 5 साल पहले तक या 10 साल पहले तक 13 परसेंट था, तो इसके साथ साथ यंग पॉपिलेशन घट गई और बुडों की संक्या जादा हो गई, तो बेसिकली इंवर्ट पिरमिड हो रहा है जहां यांग लोग मीचे बेस फॉर्म करते हैं ज्यादा होते हैं वो उल्टा हो रहा है, एजट पीपल ज्यादा हो रहे हैं, यह स्कंडिनेविन कंट्रीज में भी यह प्रॉब्लम है, पर चीन में ऐसा है कि अबादी इतनी ज्यादा है, अगर 140 करोड लोग अबादी है, और उसमें अगर आपके 19 या 20 परसेंट लोग 60 साल से उपर होते हैं और आजकल लोग ज़्यादा जीते हैं, लोंजिविटी बढ़ गई है, तो 60 साल से 80 साल तब उनकी प्रॉड़क्टिविटी कुछ भी नहीं होती, स्टेट को उनकी देखवाल करनी पड़ती है, उनकी ओ बढ़ेशन बढ़ेगा, उनकी ऐसी उम्मीद है, आपने आने वाले 20 साल, यह बहुत इंट्रिस्टिंग है, क्योंकि आज अगर 2021 में कोई बच्चा पैदा होता है, 22 में उसको प्रोड़क्टिव होने में तो 18-20 साल लगेंगे तो बीच में यह लोग करेंगे, क्या आज़ जहां 10% ग्रोफ होता था एकोनोमी में, वहां जाके अभी 6% पर एवरेज पिछले कहीं सालों से हो रहा है, तो इतनी बड़ी पॉपलेशन को इतनी बड़ी आबादी को आपको मेंटेन करना या उनको उसी स्टैंडर्ड पे रहना, प्रोस्पेरिटी के, उनको जितना पैस उनके पॉकेट में पिछले 45 साल में आया उतना ही रखना, ये चीन के लिए एक बहुत बड़ी चुनावती है, और इसलिए वह थोड़ी से चिंतित है, कि ये जो संख्या कम हो रही है, वर्किंग पॉपलेशन की, इसको कैसे बढ़ाया जाए, आने वाले 20 सालों में कम से कम चीनता की पात, जब आपने कहीं मुझे याद है, जब इस लगदाख में जो इंकर्शन हुआ था, तब ही हमने वानचाइल पॉलिसी की बात की थी, और इस पर आर्मी के रिकूटमेंट पर भी असर पड़ता है, और अभी जैसे वानचाइल पॉलिसी के कारण जो एक-एक पच्छा, एक फैमिली में है, अगर वो मिलिटरी जोइन करता है, तो अगर उसकी वहाँ शहादत होती है, वो शहीद होता है, तो कितने लोगों पर असर पड़ता है, उसके दो माबाप हैं, दो लोग हैं, उन दोनों के माबाप हैं, वो चार लोग हैं से छे लोगों के एक चिंता उन्हें चीन में अभी है, और यह रहेगी आने वाले 20 साल में, एक चीज़ थोड़ा क्लियर कर दीज़े, अभी जो स्टैंडर्ड प्लिविंग जो इतना जहाई है, लेकिन अगर एक बच्चा है, तो उसको अपने दादा दादी, नाना नानी, मा और बाप सब क प्रॉपर्टी मिलने से भी पर उसको फिर जगा नहीं होती है घर में रहने के लिए शादी करके किसी को लाने के लिए, तो आजकल शांगाय में पिछले कई सालों से ऐसा एक मैरेज ब्यूरो वीकली होता है, जहां पर बुडे माबाप अपने बच्चों की, मैं हाइट, वेट, सब लिखके कहते हैं और आप वहां जाके फिर वह नुमाइश होती है कि आप देखो अगर आपको शादी करनी है तो वहां पर एरेंज मैरेश का अभी भी महत्व है और वह बच्चों के बहाफ पे पेरेंट्स करते हैं तो यह बड़ी इंट्रिस्टिंग सो काफी चर्न है हमें लगता है चायना बिलकुल एक मोनोलित है कि एक ही धाचे में डाले हुए सब लोग है ऐसे नहीं है वहां पे भी काफी लोग अपने अपने उनके तौर तरीके उनकी परंपराय उनके बिलीफ्स अलग-अलग होते हैं और इसके कारण यह सब हो रहा है कि पहले कहते थे कि दो से ज्यादा बच्चे पैदा करो वो प्रोड़क्टिव होंगे वो पैसा लाएंगे फिर वो वन चायल्ड पॉलिसी एंफोर्स कर दी अब वो कह रहे हैं दो चायल्ड कर दी फिर अब तीन थ्री चायल्ड पॉलिसी होगी तो पात साल में इतना बड़ा उसमें जडित हैं इसलिए ये मामला बात करना इसके ओपर चर्चा करना ज़रूरी था बिलकुल बिलकुल ज़रूरी था और मैं एक लास्ट एक सवाल पूछूंगी चोटा सा जो इंडिया ने किया हम दो हमारे दो जो कैमपें था मेरे ख्याल से वो शायदा सोची समझी ज कम से कम दो बच्चे होनी चाहिए क्योंकि वो एक-दूसरे करा ध्यान रखेंगे जब माप नहीं रहेंगे वो जब गुजर जाएंगे तो कम से कम ऑぜ एक-दूसरे के लिए वो दो बच्चे होते हैं तो वो उसी का έखक अभी भारत में दिख रा है आज भारत में 65% जन सं तरूरी है इस आने वाले 20-25 सालों में बिलकुल, so thank you very much Nitin, हमने सुना कि किस तरह से ये जो three child policy अभी चाइना ने लागू किया है, या करने जा रहा है, इसका कारण किया है और किस तरह का इंपक्ट पड़ेगा, लेकिन बहुत साल लगेंगे इसको पूरी तरह से होने में चा चाइना की जो अबादी है वो घट रही है, आगे हमें देखना होगा कि इसका इकनोमिक, इंडास्ट्रियल और जो पूरे दुनिया के लिए ये कैसे प्ले आउट होगा अगे, लेकिन thank you very much Nitin, आपने हमें time दिया अपने ताइम दिया, अपने हमें ताइम दिया, अपने हम हमें feedback भेजते रहिए, हमें इंतजार रहता है, मिलते हैं अगले हफते, thank you